हेलो गाइस, नमस्कार, welcome back. फिर से एक बार हम बात करते हैं दोस्तों अपने चैनल Study Sirji पर। दोस्तों आज एक नया वायरस, जी हाँ दोस्तों, एक और नए वायरस की खोज हो चुकी है। क्या है ये वायरस, पूरी जानकारी देंगे दोस्तों, आप इस वीडियो में लास्ट तक बने रहिए। दोस्तों कि जैसा कि ये वायरस कहीं ना कहीं जो है आपके कोरोना वायरस से भी खतरनाक है। जी हाँ दोस्तों, ये कोरोना वायरस से भी खतरनाक वायरस है। पूरी बात आपको मैं इस वीडियो में बताऊंगा। दोस्तों ये रहा आपका कोरोना वायरस का फिगर और ये रहा दोस्तों आपका अफ्रीकन स्वाइन फ़ीवर। जी हाँ दोस्तों, यहाँ पे आपको देख पा रहे होंगे लिखा हुआ है कि here what makes corona virus and African swine fever difference. जी हाँ दोस्तों, यहाँ क्या इन दोनों के बीच डिफरेंस है, पूरी बात हम इस वीडियो में करेंगे। दोस्तों आप मेरे साथ लास्ट तक बने रहिए। आइए मैं आपको सीधे सीधे इसके कुछ फैक्ट पे लेके चलता हूँ। दोस्तों फैक्ट बताने से पहले अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ऑल पे क्लिक कर दीजिए, जिससे कि मेरा सारा का सारा वीडियो, सारे वीडियो का नोटिफिकेशन आप तक मिलता रहे। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए और लोगों तक जो है बताइए और मेरे इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करिए। दोस्तों आइए मैं आपको सीधे सीधे इसके टॉपिक पे लेके चलता हूँ। ये वायरस दोस्तों ज़्यादातर खतरनाक है किसके लिए? जी हाँ दोस्तों, अफ्रीकन स्वाइन फ़ीवर यहीं से फैलता है या कहें शुगर से ही ये दोस्तों फैलता है। अब ये वायरस इतना खतरनाक है कि इसमें हंड्रेड परसेंट, जी हाँ दोस्तों, हंड्रेड परसेंट लोगों की मौत हो जाती है। कहने का मतलब कोई बचता नहीं। तो ये इसी वजह से बहुत खतरनाक। कुछ बातें दोस्तों कॉमन है जो मैं आप, आपको बताना चाहता हूँ। अफ्रीकन स्वाइन फ़ीवर A S F, जी हाँ दोस्तों, ए एस एफ क्या है आप देख रहे हैं, ये चर्चा में क्यों है। अफ्रीकी क्या है अफ्रीकी स्वाइन फीवर, ये अफ्रीका देश से आया हुआ है। फिर बात करेंगे असम का मामला, असम में कैसे लोग जो है इससे मर रहे हैं। फिर बात करेंगे इसके कुछ अन्य महत्वपूर्ण के जो है बारे में। दोस्तों आप लास्ट तक बने रहिए, आपको मैं एक एक करके दिखा रहा हूँ। दोस्तों कुछ चीज़ें आपको बता दें, जैसा कि आप ये फिगर देख रहे होंगे, यहाँ लिखा अफ्रीकन स्वाइन फीवर कीज। जी हाँ दोस्तों, कुछ कीज फैक्ट है जिसके बारे में जानना है आपको। लिखा how it spread, spread, इसे ये कैसे फैलता है। आप उसके जो है, आप जो है डीएनए संरचना उसकी देख रहे हैं, जिसे कोरोना वायरस के ऊपर में देखा है, वैसे ये है डबल, डबल डीएनए। जी हाँ दोस्तों, डबल डीएनए लेयर का जो है वायरस ये बहुत खतरनाक है। ये एक स्वाइन से दूसरे स्वाइन देख रहे हैं आप, इसके जरिए फैलता है। तो कहने का मतलब ये फैलता है, उसके बाद दूसरी सुअर भी इन्फेक्ट हो जाती है और होता क्या है दोस्तों कि ये लास्ट में इसकी डेथ हो जाती है। यहाँ आप देख पा रहे होंगे कि इनके सिम्टम क्या है। जी हाँ दोस्तों, सिम्टम क्या है तो यहाँ पे लिखा है redness of skin, high fever, तो आपको बुखार होता है या कहीं सूअरों को बुखार होने लगता है। फिर उसके बाद उनको डायरिया होता है या फिर वोमिटिंग होती है, उल्टी होती है। Death of death in six to thirteen days. जी हाँ दोस्तों, छः से तेरह दिन में इनकी मौत हो जाती है। दोस्तों ये यहाँ आप देख पा रहे होंगे मंगोलिया, चाइना जो कि, और यहाँ पे आप कंबोडिया, लाओस, वियतनाम यहाँ पे देख पा रहे होंगे hardest hit with 2.8 million pigs killed this year. जी हाँ दोस्तों, इसके ज़रिए जो है मार दी गई। कहने का मतलब किसी अफ्रीकन स्वाइन फीवर, जी हाँ दोस्तों, अफ्रीकन स्वाइन फीवर के थ्रू जो है ये 2.8 मिलियन पिक्स का जो है जो है मर गई। तो कहने का मतलब कहीं ना कहीं ये जिसको हुआ उसको उसको जो है छोड़ता नहीं। तो उस, अब बात करते हैं इसके कुछ शॉर्ट पॉइंट के बारे में। दोस्तों ये चर्चा में क्यों है, क्या है अफ्रीकी स्वाइन फीवर, असम का मामला क्या है, अन्य महत्वपूर्ण बात, बातें करेंगे इस वीडियो में। लास्ट तक आप मेरे साथ बने रहिए, आपको एक एक पॉइंट करके बताते हैं। चर्चा में क्यों है अफ्रीकी स्वाइन फीवर, एएसएफ ने भारत में दी दस्तक। जी हाँ दोस्तों, ये भारत में भी पहुंच चुका है। कैसे आया, कहाँ से आया, आपको सारा डिटेल इस वीडियो में देखने को मिलेगा। इससे असम के, जी हाँ दोस्तों, इससे असम के दोस्तों बात कर रहे थे कि भारत में कैसे आया। इससे असम के 306 गांवों में 2500 से अधिक सुअर मर चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, 2500 से अधिक सुअर मर चुके हैं। पहले खुले में घूमते सुअर और फिर फार्म वाले सुअर भी हुए अफ्रीकी स्वाइन फीवर का शिकार। जी हाँ दोस्तों, पहले तो खुले जो घूम रहे थे वो हुए, फिर बाद में जो फार्म में पाले जाते हैं वो भी स्वाइन फीवर के शिकार हो गए। क्या है अफ्रीकी स्वाइन फीवर, इसके बारे में और देखते हैं दोस्तों। ये लिखा है दोस्तों, ये सुअरों में होने वाले, जी दोस्तों, सुअरों में होने वाली एक खतरनाक संक्रामक वायरल बीमारी है एएसएफ वायरस। अगर बात करें तो ये क्या है दोस्तों, अगर एएसएफ वायरस की बात करें तो एस फायर विडो फैमिली और एस फाइव वायरस जेनस का सदस्य होता है। जी हाँ दोस्तों, ये फैमिली है, उसके सदस्य एएसएफ वायरस। यह एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस होता है। जैसा कि दोस्तों आपको मैं अभी बताया कि ऊपर जो है ये डबल डीएनए वायरस होता है। कुछ इसकी फिगर मैं आपको दिखा के फिर वीडियो पे बात करता हूँ दोस्तों। दोस्तों यहाँ आप देख रहे होंगे, यहाँ जैसे कि इस फिगर में आप देख रहे होंगे यहाँ डबल लेयर है। जी हाँ दोस्तों, यहाँ आपको डबल लेयर दिख रही है, तो यही डबल स्टैंडर्ड जो है आपका डीएनए होता है। तो दोस्तों लेके चलते हैं दोस्तों अपने टॉपिक पर। दोस्तों बात कर रहे थे हम लोग जो है यहाँ पे कि यह एक डबल स्टैंडर्ड डीएनए वायरस है। इस बीमारी के लक्षण क्या है, उच्च ज्वर, हाई फीवर। जी हाँ दोस्तों, हाई टेम्परेचर बॉडी का हो जाता है, उल्टी होती है, दस्त होता है, सांस लेने में, जी हाँ दोस्तों, और खड़ा होने में समस्या होती है, सांस लेने में प्रॉब्लम होती है, आदमी खड़ा नहीं हो पाता। कहने का मतलब काफ़ी वीक हो जाता है। इस रोग का कोई इलाज नहीं, पहली बात तो इस रोग का कोई इलाज नहीं, इसलिए इसके प्रसार को रोकने के लिए सूअरों को मार दिया जाता है। तो कहने का मतलब और सुअर में ना हो, जो सुअर इन्फेक्टेड है उनको मार दिया जाता है। आगे दोस्तों बात करें, इससे संक्रमित होने वाले लगभग सभी सुअर मर ही जाते हैं, अर्थात मृत्यु दर लगभग लगभग हंड्रेड परसेंट है, इसीलिए इतना खतरनाक है। वायरस सुअर के मांस, लार, रक्त एवं ऊतक के जरिए फैलता है। ये दोस्तों जो इसको सुअर कहने का मतलब सुअर के टच में रहते हैं, जैसे वो लार अगर उनके बॉडी में आ गया किसी तरीके से, रक्त या फिर कहें मांस का उनके जो है अगर वो मांस को खाते हैं तो कहने का मतलब उनको प्रॉब्लम हो सकती है। तो कहने का मतलब आप ये देख सकते हैं this figure of corona virus and this is this is African swine fever. जी हाँ दोस्तों, आप देख रहे होंगे किस तरीके से ये दोनों खतरनाक हैं। तो कहने का मतलब एक से समस्या अगर हम जूझ रहे थे उससे निजात पाए नहीं कि दूसरी समस्या सर आके खड़ी हो गई। आप यहाँ से देख सकते हैं ये अफ्रीका से होते हुए चाइना में आया, चाइना से जो है होते हुए अरुणाचल प्रदेश होते हुए भारत के जो है बॉर्डर में दस्तक दे चुका। दोस्तों आप यहाँ से पूरी जानकारी देख सकते हैं। ये जो है ह्यूमन टू ह्यूमन, जी हाँ दोस्तों, सुअर से ये ह्यूमन में भी आ सकता है। दोस्तों जो उसके मांस को खाएंगे, जो उसको लार को टच करेंगे या फिर कहें कि सुअर के टच में रहेंगे। असम का मामला क्या है इसको देखते हैं। इस रोग की शुरुआत अरुणाचल प्रदेश से सीमा साझा करने वाले चीन के जियांग प्रांत के एक गांव से हुई। जी हाँ दोस्तों, यहाँ से आप देख रहे होंगे चीन ही सब सब रोगों का कारण बनता जा रहा है। ऐसा संदेह है कि यहीं से यह बीमारी अरुणाचल प्रदेश करके भारत पहुंची। जी हाँ दोस्तों, आपको जैसा भी मैं बता रहा था, असम में सुअर फार्म में काम करने वाले एक कर्मचारी के सुअर की मौत भी अफ्रीकी स्वाइन फीवर से हुई थी। जी हाँ दोस्तों, असम में एक कर्मचारी था, जैसा कि आपको भी बताया मैं, एक कर्मचारी के सुअर की मौत भी अफ्रीकन स्वाइन फीवर से हुई। तो आप देख सकते हैं कि अब ये जो है अटैक जो है स्टार्ट कर दिया है भारत में भी। उसके बाद उस फार्म में के सभी तीन सौ दो सौ तीस सुअर अफ्रीकी स्वाइन फीवर से ही मर गए। देखिए दोस्तों किस तरीके से ये फैलता रहा। वह कर्मचारी काम करता था जो है उस कर्म जिससे वह कर्मचारी काम करता था। कहने का मतलब एक जो है सुअर का फार्म था, उसमें जो है दो सौ तीस सुअर अफ्रीकी स्वाइन फीवर से मर गए। असम का ये मामला है। इसलिए ऐसा संदेह किया जा रहा है कि कर्मचारी के जरिए वायरस फार्म तक पहुंचा। तो कहने का मतलब कर्मचारी ही एक जरिया था जो आता जाता था, बाकी वहाँ तक कैसे फैल सकता पहुँच सकता था। तो सुअर तो कहीं आती जाती नहीं थी, फार्म में बंधी हुई थी। ऐसा अनुमान है कि मानव इस बीमारी के वायरस का वाहक कैरियर हो सकता है। कहने का मतलब इंसान जो है इस बीमारी को ले आ जा सकता है। क्यों? क्योंकि वो कहीं ना कहीं हर जगह इधर उधर चलता रहता है। तो ये नॉर्मल कहने का मतलब जगह गया, वहाँ से उसके बॉडी के टच हुआ या फिर वो जाके सूअरों को खिला रहा है, तो कहीं ना कहीं इंसान से ही वो दूसरे जानवरों में ला देता है या कहीं दूसरे सूअरों में ला देता है। हालांकि इस वायरस ने मानव को अभी तक प्रभावित नहीं किया दोस्तों, ये हमारे लिए थोड़ा कहें तो अभी उतना खतरनाक नहीं है, लेकिन क्या पता कि ये भी हो सकता है। लेकिन अगर ये हुआ खतरनाक तो हम कहीं के नहीं रहेंगे। जी हाँ दोस्तों, हम कहीं के नहीं रहेंगे, कहने का मतलब समाप्ति की ओर चले चलेंगे। केंद्र सरकार ने असम के राज्य सरकार को अफ्रीकी स्वाइन फीवर से संक्रमित सूअरों को मारने की सलाह दे दी। केंद्र सरकार ने असम में राज्य सरकार को अफ्रीकी सुअर को मारने की सलाह दे दी कि मार दो, जितनी भी सुअर संक्रमित निकले सबको मार दो। कुछ अन्य महत्वपूर्ण बातें हैं उस पर बात करते हैं।
पहली बार अफ्रीका में 1920 के दशक में अफ्रीकी स्वाइन फीवर का पता लगा। 1950 के दशक में सुअर में अफ्रीकी स्वाइन फीवर का प्रकोप देखा गया, जिससे खत्म करने, जी हाँ दोस्तों, जिसे खत्म करने में कई दशक लग गए। तो कहने का मतलब वो जल्दी जाता नहीं, वो कहीं ना कहीं सुअर के माध्यम से ही जिंदा रहता है वायरस। एक सुअर, दो सुअर, ऐसे ऐसे करके सारी सुअरों को मारने लगता है। यह माना जाता है कि सुअर के दूषित मांस के जरिए अफ्रीकी स्वाइन फीवर पूर्वी से जॉर्जिया पहुंचा। 2007 में जॉर्जिया में अफ्रीकी स्वाइन फीवर डिटेक्ट किया गया। उसके बाद समन्वित, जी हाँ दोस्तों, उसके बाद समन्वित सहयोग के बावजूद अफ्रीकी स्वाइन फीवर ने पूर्वी यूरोप, पश्चिमी यूरोप एवं रूस के जरिए तेजी से फैलते हुए 2018 में चीन में दस्तक दिया और यह अब भारत में पहुंच चुका है। जी हाँ दोस्तों, 2018 में ये जो है पहुंचा था चाइना में। कैसे कैसे आपको बता दिए, कैसे कैसे जो है वायरस फैलते हुए आया यहाँ तक भारत में, आप देख सकते हैं। तो ये एक तरीके से बहुत ख़तरनाक बीमारी है। अब उसके जो है थोड़ा सा हम आउटर लेयर या फिर कहें उसका डीएनए स्ट्रक्चर को आपको दिखा देते हैं। यहाँ से आप दोस्तों देख पा रहे होंगे कि किस तरीके का इसका स्ट्रक्चर है। दोस्तों ये बहुत ख़तरनाक है, तो ये इतना ख़तरनाक है कि इसमें हंड्रेड परसेंट जो है सुअरों की मौत हो जाती है, तो इससे बचना नामुमकिन है उनके लिए। आउटर इन्वेलप आप यहाँ से इसका फिगर देख पा रहे होंगे, capsid P P seventy two inner envelope जो कि आप देख पा रहे होंगे, आगे देख रहे होंगे लिखा हुआ है। इसके स्ट्रक्चर के कुछ पॉइंट के बारे में है, मैट्रिक्स, फिर उसके बाद न्यूक्लियोपाइड, न्यूक्लियोइड, उसके बाद लिखा है दोस्तों जेनोमिक डीएनए। जी हाँ दोस्तों, ये डीएनए देख रहे हैं, आपको ऐसे दिख रहा होगा, ये थ्री डी फिगर है, ये डबल स्ट्रक्चर डीएनए है दोस्तों, डबल स्टैंडर्ड डीएनए, इसलिए ये खतरनाक होता है। ये अपने अपने बॉडी को दो फॉर्म में कन्वर्ट कर सकता है, इसीलिए इसके जो है दवा का इलाज अभी तक नहीं हो पाया या दवा नहीं बन पाई। इस वजह से ये अपने अपने बॉडी में या फिर सूअरों की बॉडी में जाके अपने को डबल स्टैंडर्ड है तो अपने को जो है चेंज करता रहता है, जिस वजह से उनकी मौत जो है निश्चित है दोस्तों। और चीज़ें दोस्तों कुछ बता दें, अफ्रीकन स्वाइन फीवर जैसा कि आप देख पा रहे होंगे ये सुअर के लिए ख़तरनाक चीज़ें हैं। जी हाँ दोस्तों, ये सुअर के लिए ख़तरनाक है, इसमें हंड्रेड परसेंट सुअरों की मौत हो जाती है और इसमें कोई सुअर बचती नहीं दोस्तों। दोस्तों ये उसका डबल डीएनए स्ट्रक्चर आपको दिखाया हुआ है, आप यहाँ से देख सकते हैं। ये खतरनाक है, कहने का मतलब यहाँ दोस्तों कुछ पॉइंट और है जो पब्लिक को रिमाइंड किए हुए हैं, तो ये आप यहाँ से इस चीज़ को देख सकते हैं डिटेल में और पढ़ सकते हैं। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में कुछ ऐसे ही जो है जो है ऐसे ही कुछ ऐसे ही अच्छे टॉपिक के साथ। दोस्तों उम्मीद करते हैं कि वीडियो अच्छा लगा होगा।
अगर एक बार फिर से आप मेरे चैनल पर नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए, ऑल पे क्लिक कर दीजिए ताकि आपको सारा वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। और दोस्तों इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा आप शेयर करिए अपने दोस्तों के साथ, उनको भी बताइए और लाइक करिए। और दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। जी हाँ दोस्तों, आप सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। मिलते हैं दोस्तों अपने नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, thank you, जय हिंद, जय भारत।